दोस्तों, कई बार आपकी चुप्पी, आपका SILENCE ही आपका सबसे गहरा, सबसे बड़ा जवाब होता है। मैं आज आपको बताऊंगा कैसी वो कंडीशंस हैं, किन सिचुएशंस में हमें चुप्पी रखनी चाहिए, शांत रहना चाहिए, और हमारी चुप्पी और शांति ही सबसे बड़ा जवाब होती है, सबसे बढ़िया जवाब होती है। दोस्तों, हम लोगों को थोड़ा सा ऑब्जर्वेंट बनना चाहिए। कई बार एक इंसान चाहता ही यही है कि हम प्रवोक हो जाए, कोई गलत हरकत कर दे, गुस्सा कर दे और उसको कोई मौका मिल जाए। उसकी इंटेंशन ही यही होती है, हमें उकसाना, गुस्सा दिलाना, हमसे गलत काम करवाना, जिससे उसका फायदा हो जाएगा। तो उसकी इस भावना को, इस थॉट को आपने पकड़ना है और बिल्कुल चुप हो जाना है। कई बार लोग दूसरों को दिखाने के लिए हमें जान के अपशब्द बोलते हैं, उल्टी बातें बोलते हैं, और जैसे ही हम गुस्सा खा जाते हैं, गुस्से में आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, कुछ गलत बात बोल देते हैं, वो उसको पॉइंट करके, कोट करके पूरी दुनिया को सुना देते हैं, हमें बुरा बना देते हैं। जब कोई इंटेंशनली ऐसी हरकत कर रहा है, समझो और अपनी बेहतरी के लिए बिल्कुल चुप हो जाओ, मुस्कुराकर सुनते रहो। ऐसा लगेगा कि वो अपना दीवार पे सिर फोड़ रहा है। ये एक खेल है, एक गेम है SILENCE का, जो आपने खेलना है और जीतना भी है। दोस्तों, ये पॉइंट बहुत ही जरूरी है, ध्यान रखना। जो अनजान लोग होते हैं, स्ट्रेंजर्स होते हैं, जिनसे हमारा वास्ता कभी दोबारा नहीं पड़ना होता, उनसे बहस करना, झगड़ा करना, आर्ग्यूमेंट करना सिर्फ हमारा नुकसान है। कोई भी फायदा नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है, भविष्य में कोई भी काम वो आने नहीं वाला। और अक्सर क्या होता है, सड़कों पे लोग जो निकले होते हैं ना, ज्यादातर लोग फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, अपने जीवन से परेशान होते हैं, एक मौका ढूंढते हैं अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने का, एक पंचिंग बैग ढूंढ रहे होते हैं। छोटी-छोटी बातों पर लोगों को ताने मारेंगे, हॉर्न मारेंगे, गालियां देंगे, बदतमीजी करेंगे। वो चाहते ही ये है कि लड़ाई हो, उनकी फ्रस्ट्रेशन निकले, उनको अच्छा लगे, थोड़ा पिट विट के घर जाएंगे, कपड़े वपड़े फटे होंगे, अच्छा लगेगा। लेकिन हमें ये नहीं करना, अनजान लोगों से बिल्कुल भी बहस नहीं करनी, फालतू की बात नहीं करनी। कोई कुछ गलत कह रहा है, चुपचाप आगे बढ़ते चले जाओ। वो आपका इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको पंचिंग बैग बना रहे हैं, आपको नहीं बनना, वो बैग नहीं बनना, आगे बढ़ते चले जाना। उसको ईगो पर लेने की, बुरा मानने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आप सिर्फ MATURITY दिखा रहे हो, अपना समय बचा रहे हो। दोस्तों, जब आप बिल्कुल डिटरमिन्ड हो, सालों सोच समझ के एक फैसला लिया है, अपने जीवन का बड़ा फैसला है, चाहे वो शादी का फैसला हो, करियर का फैसला हो, रिलोकेशन का फैसला हो, कोई भी बहुत बड़ा फैसला है, अचानक से नहीं लिया, सालों सोच समझ के लिया है, उस पर आपका जीवन निर्भर कर रहा है, तो आपको किसी की नहीं सुननी, चाहे वो घर वाले ही क्यों ना हो। उनसे भी डिस्कशन हो गए हैं, अपना पक्ष रख दिया है, उनको समझा दिया है कि ये फैसला आपके लिए कितना ज़रूरी है। इसके बाद कोई इंसान आपको मैनिपुलेट कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, ताने दे रहा है, मैंने तुझे पाल पोस के बड़ा किया है, तू मेरा कर्जदार है, तू पापी है, तुझे श्राप लगेगा, पता नहीं क्या क्या बातें लोग बोल देते हैं। बिल्कुल भी उन बातों को दिल पर नहीं लेना, अपने फैसले पर अडिग रहना है। आपका भविष्य, आपका जीवन आपकी ज़िम्मेदारी है। और अगर आप बहस करने पे आ गए, जवाब देने पे आ गए, तो उसका कोई अंत नहीं है। फिर आप भी डिसरिस्पेक्टफुल हो जाओगे, आप गलत हो जाओगे बड़ों से बहस करने में। इससे अच्छा अपना पक्ष रख के बिल्कुल शांत हो जाओ। फिर उसके बाद वो जलील कर रहे हैं, उल्टी बातें बोल रहे हैं, बिल्कुल शांति से सुन लो, ताकि उनको समझ में आ जाए कि मेरी इन खराब बातों का, इस प्रेशर का असर इस इंसान पर नहीं पड़ रहा है। इससे बेहतर और कोई डील करने का तरीका नहीं है। जो भी बोलोगे आपके अगेंस्ट जाएगा। और अगर कोई बहुत बदतमीजी करता है, एम्बेरेसिंग बातें करता है, सिर्फ उनकी आँखों में देखते रहो, डिटर्मिनेशन के साथ, स्ट्रांग बन के, कोई जवाब मत दो। दोस्तों, भूत में, पास्ट में कोई ऐसी बात हुई थी जहाँ आप गलत थे, आपकी कोई गलती हो गई, वो मैटर सॉर्ट आउट हो चुका है, चाहे आपने माफी मांग ली, आगे बढ़ गए, सब कुछ खत्म हो चुका है। आज की डेट में कोई इंसान उस टॉपिक को छेड़ रहा है, आज की बहस में तर्क देने के पास उसके पास कुछ भी नहीं है, तो दिमाग लगा के उसने वो पास्ट का टॉपिक उठा लिया है जिसकी अब कोई रेलेवेंस नहीं है, जो खत्म हो चुका है। इस परिस्थिति में आपको बहस नहीं करनी, बिल्कुल चुप हो जाना है, वहाँ से चले जाना है। ये साइलेंट ट्रीटमेंट नहीं है, ये बिल्कुल सही ट्रीटमेंट है, क्योंकि उस इंसान के पास बहस करने को कोई टॉपिक ही नहीं है, कोई फैक्ट ही नहीं है, वो मुर्दों को उखाड़ रहा है खाली आपको नीचा दिखाने के लिए। उस समय बिल्कुल बहस मत करो, आप उस मुर्दे को उखाड़ने में मदद मत करो, उसके बारे में डिस्कशन मत करो, चुप होके वहाँ से निकल जाओ। वो इंसान समझ जाएगा कि ये बेतुकी हरकत नहीं चलेगी। दोस्तों, कहीं रिश्तेदार कहीं अपने बड़े टॉक्सिक होते हैं, उनका एक मकसद होता है कैसे भी करके आपको अपने लक्ष्य तक ना पहुँचने देना। वो चाहते हैं कि आपकी शादी हो जाए, आप कमाओ ना, इंडिपेंडेंट ना बनो, बस आपको धक्का दे दे, ज़िम्मेदारी पूरी हो जाए। या वो अपने आप से आपको आगे नहीं बढ़ने देना चाहते, कोई भी कारण हो सकता है। इसके लिए वो क्या करेंगे, आपसे बार बार चुटकी लेंगे, गलत बातें बोलेंगे, गंदी बातें बोलेंगे, या बोलेंगे तुम नहीं कर सकते, तुम्हारे बस की नहीं है, या आपको बताएँगे लोग आगे बढ़ गए, तू पीछे रह गया, इस तरीके की बातें करेंगे ताकि आप फ्रस्ट्रेट हो जाओ, दिमाग भटक जाए लक्ष्य से, फोकस छूट जाए। तो ऐसी स्थिति में आपको भांप लेना है कि वो इंसान क्या चाह रहा है। जैसे फर्स्ट पॉइंट बताया था ना मैंने, समझो कि ये चाह क्या रहा है, उसके शब्दों को अपने ऊपर मत लो, उसके शब्द आपको छू नहीं रहे हैं, चुभ नहीं रहे हैं। सिर्फ ये सोचो कि मेरा लक्ष्य खड़ा है सामने, ये भटका रहा है, मुझे इसको अपनी मंशा में सक्सेसफुल नहीं होने देना, कामयाब नहीं होने देना, मुझे अपने लक्ष्य को पाना है। सबसे बड़ा जवाब यही है, मेरी सफलता तो होगी, इसको भी जवाब मिल जाएगा। बिल्कुल चुप हो जाओ, चाहो तो मन में कोई गाना गुनगुना लो, उस पर ध्यान दे लो, या कान में रुई ठूस के पढ़ाई करने लग जाओ, या अपना काम करने लग जाओ। ऐसी बातें जिनसे फ़ायदा कुछ होना नहीं है, आपने किसी का गलत नहीं किया, सिर्फ़ आपको ताने दिए जा रहे हैं, जलील किया जा रहा है ताकि आप भटक जाओ, उनका रिस्पॉन्स बिल्कुल नहीं देना, बिल्कुल चुप हो जाओ। दोस्तों, गलती हर इंसान करता है, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, लेकिन कई बार लोगों की आदत होती है गलती करके उसको एक्सेप्ट नहीं करते, बेतुके तर्क देंगे, एक्सक्यूजेस देंगे, बोलते ही रहेंगे, आपकी सुनेंगे नहीं, गलती मानेंगे नहीं, बस खुद को कैसे भी जस्टिफाई करते रहेंगे। थोड़ी सी वार्तालाप करने के बाद, डिस्कशन करने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि ये इंसान अपनी गलती मानने ही नहीं वाला है। सीधे सीधे उसको बोल दो, ये गलती तुमने की है, चाहे कोई भी कारण रहा हो, और एक वार्निंग दे दो और वहाँ से चले जाओ। अगर वो सही तर्क दे रहा है, रीजनिंग दे रहा है, सुन लो, लेकिन बहस पे अड़ गया है कि गलती ही नहीं मानूँगा, तो फिर बिल्कुल शांत हो जाओ और वहाँ से चले जाओ, उसको वार्निंग दे दो जो कम शब्दों में उसको आपकी बात समझ में आ जाए। क्योंकि आप जितनी बहस करोगे ना, जितने तर्क दोगे, वो बहाने बनाने का एक्सपर्ट है, उसकी एक्सपर्टीज ही यही है, काम करने में एक्सपर्टीज नहीं है, बहाने बनाने में। वो उतनी बहस करने को तैयार है, उतना ही नीचे जाने को तैयार है, और आपका समय कीमती है, आपने ये सब नहीं करना। वार्निंग दो, आगे बढ़ो। एक बार जरूर दूसरे का पक्ष सुनो, अपनी बात बोलो, बस।